हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB LIVE। दोस्तों आज हो चुका है 4 July 2020, तो आज की bihar ki Top news लेकर आए आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like kijiye, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़। मोदी सरकार देश के बीस लाख इकचालीस हजार किसानों को सालाना छत्तीस हजार रुपये देगी। देश की पहली किसान पेंशन स्कीम योजना यानी कि पीएम किसान मानधन योजना में इतने अन्नदाताओं ने अपना रजिस्टर करवा लिया है। इसमें से छह लाख अड़तीस हजार से अधिक महिलाएं भी शामिल है। ये योजना उन किसानों के लिए भी बहुत काम की है जो सिर्फ खेती किसानी के भरोसे हैं, खासतौर से गरीब किसानों के लिए जिनके पास आजीविका यानी कि जीवन बिताने के लिए और भी कोई साधन नहीं है। इस योजना में हरियाणा के सवा चार लाख किसानों ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। वहीं दूसरे नंबर पर अपना बिहार राज्य है। बिहार जहां के तीन लाख अन्नदाता अपना बुढ़ापे सुरक्षित करना चाहते हैं। लॉकडाउन में दिल्ली में फंसे अपने पिता को साइकिल पर लेकर बिहार के दरभंगा आने वाली चर्चित साइकिल गर्ल ज्योति कुमारी के पिता कानूनन पेच में फंस गए हैं। जी हां, दरअसल ज्योति कुमारी के पिता मोहन पासवान को गुरुवार को मुंबई की एक वेब सीरीज और डॉक्यूमेंट्री फिल्म निर्माण कंपनी ने लीगल नोटिस भेजा है। कंपनी ने ज्योति के पिता पर करार तोड़ने पर आपत्ति जताई है। आपको बता दें कि बीते 27 मई को दरभंगा के सिंहवाड़ा प्रखंड के सिरहुल्ली निवासी साइकिल गर्ल ज्योति के पिता मोहन पासवान ने कंपनी के साथ ज्योति के संघर्ष पर फिल्म बनाने के लिए करार किया था। इस पर दो लाख इक्यावन हजार रुपये कंपनी ने देने का करार किया था। अब कंपनी ने ज्योति के पिता के दूसरे कंपनी से करार कराने पर आपत्ति जताई है। लीगल नोटिस में कंपनी ने मोहन पासवान से कहा है कि नए और गैर कानूनी करार को वे तुरंत रद्द कर दें। कंपनी नहीं चाहती है कि कोई विवाद हो। इस संबंध में मोहन पासवान ने कहा है कि ये नोटिस उन्हें गुरुवार को ही मिला है। दलित समझकर उन्हें मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जा रहा है, तरह तरह से डराया धमकाया जा रहा है, लेकिन मैं डरने वाला नहीं हूं। कंपनी के हर सवाल का जवाब कोर्ट में दिया जाएगा। मोहन पासवान ने कहा है कि जिस समय यह करार हुआ था उस समय मुझे गलतफहमी में डालकर एक कागज पर हस्ताक्षर कर लिया गया था। रुपया देने का जो समय कंपनी ने तय किया था उसने पूरा नहीं किया। मोहन पासवान ने कहा कि वह वादा तोड़े तो ठीक है, मैं करार तोड़ दूं तो गलत है। मामले का कानूनी रूप से जवाब दूंगा। देश में प्राइवेट ट्रेनों की तरफ रेलवे ने कदम बढ़ा दिया है। अप्रैल 2020 तक देश में 44 प्राइवेट ट्रेन दौड़ेगी। भारतीय रेलवे ने तीस हजार करोड़ रुपए के प्राइवेट ट्रेन प्रोजेक्ट की शुरुआत 109 जोड़ी रूट्स पर रिक्वेस्ट फॉर क्वालिफिकेशंस को आमंत्रित करके की है। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन वीके यादव ने कहा कि निजी ट्रेनों का आइडिया है कि वे सभी बड़े अधिक डिमांड वाले रूट्स पर सभी यात्रियों को कंफर्म सीट उपलब्ध करा सके। भारतीय रेलवे जिन ट्रेनों को पहले से ही चला रही है उनके अलावा ये निजी ट्रेनें इस डिमांड को पूरा करने में मदद करेगी।
बिहार में प्राइवेट स्कूलों की मनमानी पर बिहार सरकार सख्त हो गई है। जी हां, मिली जानकारी के मुताबिक बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने यूडीएस पर पत्र जमा नहीं करने को लेकर सख्त नाराजगी जताई है तथा उन पर कानूनी कार्रवाई करने की भी बात कही गई है। दरअसल बिहार के प्राइवेट स्कूलों से यूडीएट पर पत्र यानी कि विद्यालय का पूरा विवरण मांगा गया था, लेकिन एक प्राइवेट स्कूलों ने स्कूल से संबंधित विवरण जमा नहीं कराया है, जिसको लेकर विभाग कार्रवाई कर सकती है और उनका मान्यता भी रद्द हो सकता है। बिहार के कई सारे पदों के लिए वैकेंसी निकलती रहती है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बिहार में होमगार्ड के पदों के लिए जबरदस्त वैकेंसी निकाली गई है। कुल पदों की संख्या पाँच सौ इक्यावन है। आवेदन करने की अंतिम तिथि तीन अगस्त 2020 है। इस पद के आवेदन के लिए बारहवीं पास होना अनिवार्य है। इन पदों पर आवेदन के लिए अधिकतम आयु 27 वर्ष होनी चाहिए। अधिक जानकारी के लिए C S B C dot B I H dot N I C dot in पर विजिट करें और ऑनलाइन आवेदन करें। इन दिनों बिहार में वज्रपात की घटना बहुत ज़्यादा हो रही है और साथ ही इससे बहुत लोगों ने अपनी जान भी गंवा दी है। पिछले दिनों राजधानी पटना सहित बिहार के अलग अलग जिले में ये खबर आई थी कि वज्रपात से कई लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। वहीं इसी बीच आपदा प्रबंधन विभाग ने अलर्ट जारी किया है। बिहार के कुछ जिलों के लिए कहा गया है कि बिहार के कुछ जिलों में वज्रपात यानी कि ठनका गिर सकती है और इसको लेकर सतर्क रहने के लिए कहा गया है। आपदा प्रबंधन विभाग के ताजा अलर्ट के अनुसार बिहार के बांका जिले के भूरिया, बरहट, बौसी, रजौन और भागलपुर जिले के सनौल इलाकों में वज्रपात की चेतावनी जारी की है। साथ ही यह भी साफ साफ कहा गया है कि घर से बाहर कोई ना निकलें और अपने घरों में ही रहें। साथ ही खेती करने वालों के लिए कहा गया है कि बारिश आने और मौसम खराब होने पर किसी पेड़ के नीचे या किसी ऊंचे जगह पर ना छिपें, किसी सुरक्षित जगह पर शरण ले लें। किसी भी स्थिति में पेड़ों के नीचे शरण ना लें और ना ही खुले में रहें। इस साल बिहार में चुनाव होने वाला है। इसको लेकर बिहार के राजनीतिक गलियारों में खूब चहल पहल देखने को मिल रहा है। अब राजनीतिक पार्टियां जनता को लुभाने में लगे हैं। वहीं सीएम नीतीश कुमार एक के बाद एक दौरे कर रहे हैं और अपने विकास मॉडल को जनता के सामने रख रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ बिहार चुनाव आयोग भी अपनी पूरी तैयारी करने में लगी है और हर तरीके से खुद को तैयार कर रही है ताकि इस मुश्किल के समय में बिहार चुनाव में कोई भी चूक ना रह जाए। इसी बीच इस बार बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव में एक बदलाव चुनाव आयोग ने किया है ताकि इस मुश्किल समय में एहतियात बरती जाए। दरअसल चुनाव आयोग के अनुसार इस बार बिहार में विधानसभा चुनाव में ईवीएम को बिना छुए हुए मतदान और पोलिंग ऑफिसर्स की टेबल पर शीशे के दीवार, डिस्पोजेबल सीरीज से उंगलियों पर निशान जैसे उपायों पर निर्वाचन आयोग विचार कर रहा है। बिहार में पॉजिटिव मरीजों के मिलने का सिलसिला लगातार जारी है। संक्रमण से अब और ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। महामारी की रफ्तार अब बिहार में तेज हो रही है। जी हां, पहले से बहुत ज्यादा तेज हो रही है। कल आई जांच रिपोर्ट में संक्रमण के 231 नए मरीज मिले हैं, जिसके बाद कुल संख्या बिहार में अब तक दस हजार नौ सौ चौदह हो गई है, यानी कि ग्यारह सौ के करीब हो गई है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से शुक्रवार को जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक दो सौ इकतीस लोग पॉजिटिव मिले हैं, जिसमें पटना, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, औरंगाबाद, भागलपुर, पूर्वी चंपारण समेत अन्य जिले के लोग हैं। इसके साथ ही राज्य में संक्रमितों की संख्या बढ़कर दस हजार नौ सौ चौदह हो गई है। वहीं स्वास्थ्य विभाग के अनुसार अब तक सात हजार नौ सौ चौरानबे लोग संक्रमण से ठीक भी हो चुके हैं। बिहार में एनडीए रहेगा या फिर टूट जाएगा, ये कहना अभी जल्दबाजी होगा, लेकिन बिहार विधानसभा की सीटों को लेकर जिस प्रकार से अंदरूनी खींचतान जारी है, उससे कई कयास लगाए जा रहे हैं। खासकर चिराग पासवान के स्टैंड के बाद बिहार एनडीए में खलबली मच गई है। चिराग अपने स्टैंड से हटने को तैयार नहीं दिख रहे हैं। चिराग पासवान ने साफ कर दिया है कि बिहार एनडीए में तीन दल शामिल है। तीनों दलों की सहमति से सीटों का बंटवारा होगा, न कि सिर्फ दो दल आपस में बैठकर सीट बांट लेंगे और अपने मन मुताबिक लोजपा को सीट ऑफर करेंगे। लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान ने बिहार एनडीए में जेडीयू की मनमानी से खासा नाराज हैं। जेडीयू से लोजपा आखिर इतना क्यों भड़का है? क्यों जेडीयू के किसी बात को मानने से चिराग पासवान इनकार कर रहे हैं? ऐसे सारे सवालों को लेकर लोजपा के अन्य नेताओं से बात की जो चिराग पासवान के करीबी माने जाते हैं। भारत चीन के बीच पूर्वी लद्दाख सीमा के गलवान घाटी में हुए हिंसक झड़प के बाद से दोनों देशों में तनातनी का माहौल है और युद्ध जैसे हालात बन गए हैं। इन सब के बीच भारत और रूस के बीच एक बड़ा रक्षा सौदा हुआ है। गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से फोन पर बातचीत की। इसके कुछ देर बाद भारत रूस में एक बड़े रक्षा सौदे की जानकारी दी गई है। रक्षा मंत्रालय ने ऐलान किया है कि भारत रूस से 33 फाइटर जेट खरीदेगा। इसके लिए अठारह हजार एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। भारत अपने दोस्त रूस से सुखोई थर्टी और मिग 29 विमान खरीदेगा। राष्ट्रपति पुतिन ने पीएम मोदी से बात करने के बाद कहा है कि भारत रूस में सामरिक संबंध और मजबूत होंगे। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दलों द्वारा तैयारी शुरू कर दी गई है। वहीं बिहार में महागठबंधन में शामिल दलों के बीच खींचतान का सिलसिला लगातार जारी है। महागठबंधन में चल रहे इस खींचतान के बीच रालोसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा द्वारा एक तीन सदस्यता कमेटी गठित किए जाने का ऐलान किया गया है। इस कमेटी का काम महागठबंधन में शामिल सभी दलों से बिहार विधानसभा चुनाव से संबंधित विषयों पर बातचीत करना होगा। इन तीन सदस्य कमेटी में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूदेव चौधरी, राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष राजेश यादव और प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष वीरेंद्र कुशवाहा को शामिल किया गया है। ये सभी महागठबंधन में शामिल राष्ट्रीय जनता दल, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, कांग्रेस और वीआईपी पार्टी से विधानसभा चुनाव से संबंधित मामलों पर बातचीत करेंगे और इसकी रिपोर्ट राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा को देंगे। बिहार में नौकरी की तलाश कर रहे बेरोजगार युवाओं के लिए बिहार सरकार बेरोजगार भत्ता योजना चलाती है। इस योजना में आवेदन करके आप एक हजार रुपये प्रति माह प्राप्त कर सकते हैं। ये योजना बहुत पहले ही शुरू की जा चुकी है। ये पैसा उन युवाओं को मिलेगा जो नौकरी की तलाश कर रहे हैं। बिहार सरकार के अनुसार इस योजना के अंतर्गत बिहार के जो युवा शिक्षित होने के बावजूद भी बेरोजगार हैं, उन बेरोजगार युवाओं को बिहार सरकार की तरफ से प्रति माह एक हजार की धनराशि बेरोजगारी भत्ता के रूप में दी जाएगी। इस योजना में आवेदन करने के लिए आपका उम्र 21 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए, तभी आप आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा आपके पास ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। आवेदन करने के लिए वेबसाइट आपके मोबाइल स्क्रीन पर दिए गए हैं। अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो दिए हुए वेबसाइट पर जाकर आप आवेदन कर सकते हैं। बिहार महागठबंधन के महत्वपूर्ण घटक दल विकासशील इंसान पार्टी यानी कि वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी ने आज पार्टी के युवा कार्यकर्ताओं का उत्साहवर्धन करते हुए कहा है कि आने वाला वक्त युवाओं का है, युवा देश की रीढ़ की हड्डी है। इस दौरान उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और एलजेपी सुप्रीमो चिराग पासवान की तारीफ भी की है। चुनावी मोड में आ चुके वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी लगातार पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठक कर रहे हैं। वे वर्चुअल रैली के जरिए पार्टी के चुनाव अभियान की भी शुरुआत करने वाले हैं। पार्टी कार्यकर्ताओं का उत्साहवर्धन करते हुए कहा कि आज वक्त युवाओं का है, हमारी पार्टी भी युवा की पार्टी है, हमें भी मौका मिले तो हम बिहार के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। उन्होंने इस दौरान उदाहरण के तौर पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की भी तारीफ कर डाली। मुकेश सहनी ने कहा कि नीतीश कुमार ने बिहार के लिए अच्छा काम किया है। फिर मुकेश सहनी ने कहा है कि उन्होंने काम तो किया है, लेकिन केवल पाँच साल में, पहले पाँच साल के कार्यकाल में अच्छा काम किया, लेकिन फिर उसके बाद बिहार अगले दो टर्म में उन्होंने बिहार को काफ़ी पीछे ढकेल दिया। बिहार में नियोजित शिक्षकों को लेकर खुशखबरी आ गई है। राज्य सरकार अब सेवा शर्त लागू करने वाली है। सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई, जिसमें सेवा शर्त के लिए गठित कमेटी के पूर्ण गठन पर मोहर लगा दी गई है। आपको बता दें कि 11 अगस्त 2015 को ही नियोजित शिक्षकों और पुस्तकालय अधीक्षकों के सेवा शर्त निर्माण के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में कमेटी का गठन हुआ था। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले तेजस्वी यादव ने एक बड़ा दाव चल दिया है। वह चुनाव से पहले बड़ा बयान दे दिया है। तेजस्वी यादव ने बिहार की जनता से पंद्रह वर्ष के लालू राबड़ी शासनकाल में हुई गलतियों के लिए माफी मांगी है। वह बोला है कि एक बार हमें मौका देकर देखें। तेजस्वी यादव ने ये बातें गुरुवार को राजद के मिशन समारोह के दौरान आयोजित प्रोग्राम में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा है। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री रहे और वर्तमान में बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बोला है कि पंद्रह वर्ष के आरजेडी शासनकाल के दौरान जो भी हुआ है वह उस वक्त हुआ जिस वक्त हम छोटे थे और सरकार में ये क्या हो रहा था ये कुछ भी हम नहीं जानते थे। तेजस्वी यादव ने यह भी कहा है कि ठीक है, पंद्रह वर्ष हम सत्ता में रहे, लेकिन हम तो सरकार में नहीं थे, हम तो छोटे थे, लेकिन फिर भी हमारी सरकार रही है। इस बात से कोई भी मना नहीं कर सकता है कि लालू प्रसाद यादव ने सामाजिक न्याय नहीं किया। तेजस्वी यादव ने आगे बोला है कि उनके पिता लालू प्रसाद यादव ने सामाजिक न्याय कायम किया। पंद्रह वर्ष के आरजेडी शासनकाल के दौरान अगर इसी प्रकार की बहुमूल्य कमी हुई हो तो उसके लिए वे माफी मांगते हैं। तेजस्वी यादव ने कहा है कि लालू प्रसाद ने बिहार में सामाजिक न्याय किया है।
संक्रमण के कारण बिहार में लॉकडाउन लागू था, जिससे बाजार बंद थे तथा लोगों को घर से निकलने की इजाजत नहीं थी। लेकिन जैसे ही लॉकडाउन में छूट मिली, बाजार खुले तो बिहार सरकार मालामाल हो गई। एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार में अनलॉक का असर वाहनों की बिक्री पर दिखाई दे दिया। यह गाड़ियों की बिक्री सात गुना तक बढ़ गई। आपको बता दें कि अप्रैल और मई में जहां चौदह हजार पाँच सौ बासठ वाहनों की बिक्री हुई थी, वहीं लॉकडाउन हटने के बाद जून में ये बढ़कर छियानबे हजार तीन सौ दो हो गई है, जिससे बिहार सरकार की तिजोरी में जबरदस्त इजाफा देखने को मिल रहा है। जी हाँ, बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने जानकारी देते हुए बताया कि लॉकडाउन के दो महीने अप्रैल और मई में जहां राज्य का अपने स्रोतों से कुल राजस्व संग्रह मात्र एक हजार सात सौ पचासी पॉइंट तैंतीस करोड़ था, वहीं अनलॉक वन यानी कि जून महीने में ये बढ़कर तेईस सौ सतासी करोड़ रुपए हो गए हैं। बिहार की राजधानी पटना में संक्रमण का जबरदस्त अटैक हुआ है। यहाँ के 22 मोहल्ले में संक्रमण फैल रहा है, जिससे यहाँ की जनता को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। इसे देखते हुए स्वास्थ्य विभाग की टीम अलर्ट हो गई है। मिली जानकारी के मुताबिक गुरुवार को पटना के 22 अलग अलग मोहल्ले में संक्रमित मरीज मिले हैं, जिससे मोहल्ले में हड़कंप मच गया है। प्रशासन कई मोहल्ले को सील करने की प्लानिंग कर रहा है ताकि संक्रमण के फैलाव को रोका जा सके। आपको बता दें कि पटना के तिपोलिया, कदमकुआं और बिहारी सौ लेन के पांच लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। बिहार की सियासत में बहुत जल्द बड़ा खेल होने वाला है। तस्वीर फिलहाल धुंधली है, लेकिन बहुत जल्द तस्वीर साफ होने की संभावना है। इस संभावना का इशारा मिलने लगा है। राजद के प्रदेश उपाध्यक्ष रह चुके विजेंद्र यादव 7 जुलाई को जेडीयू का दामन थाम लेंगे, लेकिन थामने के पहले ही उन्होंने बड़ा दावा कर दिया है। विजेंद्र यादव कहते हैं कि 7 जुलाई के बाद आरा और पूरे शाहबाद में राजद को ऐसा झटका लगेगा जिसकी कल्पना भी राजद ने नहीं की होगी। कोई नाम लेवा नहीं मिलेगा। राजद का शाहबाद में मेरे साथ आरा और शाहबाद के कई बड़े नेता और कार्यकर्ता राजद छोड़कर जेडीयू का दामन थाम लेंगे। राजद अब लालू प्रसाद यादव के समय का राजद नहीं रह गया है। अब राजद पैसे वालों की पार्टी रह गई है। विजेंद्र यादव की मुलाकात बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से हुई। नीतीश से आश्वासन पाकर विजेंद्र यादव ने यह दावा कर दिया है। इसके पहले शाहबाद से ही आने वाले राजद एमएलसी ने पार्टी का दामन छोड़कर जेडीयू का दामन थाम लिया था। उसके बाद राजद के दूसरे मजबूत नेता के पार्टी छोड़ने से राजद को बड़ा झटका लगा है। लेकिन बात सिर्फ यही नहीं रुक जाती है। राजद के विधायक चंद्रिका राय कहते हैं कि थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, बहुत जल्द आपको बड़ी खबर मिलेगी। राजद जैसी पार्टी में कोई खुददार नेता नहीं रहने वाला है। रिश्तों के बीच राजनीति ने दस्तक दी तो परिवार ने ही साथ छोड़ दिया। जी हां, पहले लालू के समधी चंद्रिका राय ने घरेलू विवाद को लेकर राजद छोड़ने की घोषणा की, तो अब चंद्रिका राय की भतीजी ने राजनीति में उनका साथ छोड़ दिया। चंद्रिका राय की भतीजी डॉक्टर करिश्मा राय ने न सिर्फ राजद का दामन थाम लिया, बल्कि लालू प्रसाद यादव के लिए किसी से भी, भी लड़ने का ऐलान कर दिया है।
दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा आप लोगों को आज का न्यूज़, जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।